ये जो है एक मिर्श का पोदा है और बहुत सारी फूल इसमें लगे हुए है लेकिन इसमें थ्रिप्स का भी प्रभाव हो चुका है इसमें थ्रिप्स का अटेक हो चुका है और थ्रिप्स के अटेक के लिए बहुत ही स्ट्रॉंग कोई भी पेस्टिसाइड हमें स्प्रे करना पड़ेगा कोई भी फंजिसाइड हमें स्प्रे करना पड़ेगा तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक लिटर पानी में बिल्कुल चार या पांच बुंदे डेटल के डालके उसका स्प्रे आपको इस पोधे पे करना है जिससे यह बहुत स्ट्रांग हो जाएगा और हमारे मिर्ची पे जो भी थ्रिप्स का अटेक है वो रुख जाएगा उसके बाद चार दिन के बाद आपको हिंग और हल्दी के बिल्कुल आधे से भी छोटा सा चम्मश लेना है और उसको पानी में भीगो के फिर उस पानी का स्प्रे आपको इस पोधे पे कर देना है जिससे थ्